Exercise 1D, objective questions, mark tick against the correct answer in each of the following. Question number 1, 6 minus in bracket minus 8, ये सॉल्व करने पर कितना आएगा? इसमें 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। एक तो माइनस टू गिवन है, फिर बी में बी ऑप्शन में क्या है 2 है, सी ऑप्शन में क्या है 14 है, और डी में नन ऑफ दीज। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा? तो इसको हम सॉल्व करके देख लें। तो अगर इसका हम सोल्यूशन देखते हैं तो सोल्यूशन क्या हो जाएगा? देखिए ये गिवन है 6 माइनस माइनस एट, देखिए सिंगल साइन में कर लें इसको, तो 6 माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस 8, 6 और 8 को प्लस किया कितना आ गया 14 आ गया। तो 14 कौन सा करेक्ट है इसमें? ए बी सी पार्ट में देखें तो सी करेक्ट आंसर है, तो सी आपका हो गया करेक्ट हो गया, तो इसका मतलब सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। Question number second, minus nine minus in bracket minus six, इसका सोल्यूशन क्या होगा? तो उसका जो सोल्यूशन होगा वही इसका आंसर हो जाएगा। तो वही ऑब्जेक्टिव देख लेंगे, तो ए में लिखा हुआ है माइनस फिफ्टीन, बी में माइनस थ्री और C three none of these. तो इनमें कौन सा सही होगा वो आपको टिक करना है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं पहले। तो देखिए सोल्यूशन में तो जो नंबर दिया हुआ है minus nine minus minus six, तो माइनस नाइन ब्रैकेट ओपन करेंगे तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस सिक्स। अब इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए अपोजिट साइन में है, 9 माइनस का है और 6 प्लस का है, तो अपोजिट साइन में तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो 9 में 6 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 3 आ जाएगा, माइनस का बड़ा नंबर है इसलिए माइनस का 3, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा। तो माइनस थ्री किस में है? बी ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। Number third, by how much does 2 exceed minus three, माने 2 माइनस थ्री से कितना ज्यादा है, कितना बड़ा है, माने कंपेयर किया जा रहा है यहां पर कि ये जो 2 नंबर है ये माइनस थ्री से कितना ज्यादा है, कितना बड़ा है। तो कितना बड़ा है जब कंपेयर करते हैं तो वहां पर माइनस करते हैं, तो 2 कितना बड़ा है इससे माइनस थ्री से, इसका मतलब 2 से माइनस थ्री को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 2 से माइनस थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहां पर जो 4 ऑप्शन दिए इनमें कौन सा सही हो जाएगा? माइनस वन सही होगा कि 1 सही होगा कि 5 सही होगा कि 5 सही होगा। तो इसका सोल्यूशन कर लेते हैं। इसमें क्या करेंगे कि 2 कितना बड़ा है माइनस थ्री से, तो 2 से माइनस थ्री को सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो 2 माइनस माइनस थ्री, इसको सॉल्व करें तो 2 माइनस माइनस प्लस थ्री, तो 2 और 3 कितना हो गया 5 आ गया। तो 5 करेक्ट आंसर कौन सा है? ये डी को, डी ऑप्शन करेक्ट है, तो डी ऑप्शन पर राइट का निशान लगा दिया आपने।